भाई आसपास कोई आसपास कोई बॉटल नहीं मिल रही, अगर बॉटल मिल रही होती सर पर फोड़ के मार देता। तो क्या मैं चैंपियंस ऑफ the world, मैं हूं 3dxchetan। इतना गुस्सा इसीलिए because starting का सेगमेंट देखा आज की smackdown का, and my god that was the worst, holy shit. मतलब मेरे को लगता है कि एक एक ऐसी जगह है जहां पर Roman Reigns और jey uso ऐसे सेगमेंट्स दे सकते हैं। मीनवाइल वही जगह पर bianca belair और शार्लेट ऐसा सेगमेंट दे देती है जिसकी हद नहीं। मतलब मैंने आपको twitter पे भी लिख के बताया था, मेरे को लगता था क्रिंज जो वर्ड है ना वो सिर्फ एक वर्ड है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। ये सिर्फ एक स्टूपिड लोगों ने चालू कर दिया, स्टूपिड लोग उसको बोलना चालू करते हैं, उनको खुद नहीं पता होता कि क्या होता है क्रिंज। बट आज पता चल गया क्या होता है। बियांका और शार्लेट का सेगमेंट जाके देखो, मतलब अगर आपका छाती छीलने का मन ना करे तो मेरा नाम बदल देना। इससे वाहियात सेगमेंट नहीं देखा मैंने। मतलब ऐसा लग रहा था कि भाई फिफ्थ क्लास के बच्चों को, भाई फिफ्थ क्लास के बच्चे ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दे देते हैं एनुअल फंक्शन के अंदर, और इनसे ये क्या कर रहे हो, why you not, why you playing try not to laugh challenge है। ऐसा लग रहा है कि तुम जबरदस्ती एक्टिंग के फील्ड में घुसना चाह रहे हो, and and all you have done throughout your life was not acting, और फिर अचानक से तुम एक्टिंग में घुसते हो तो क्या हाल हो। मतलब मैं ये कहूँगा कि आज के बाद कभी भी शार्लेट और बियांका को रिंग में अकेले मत छोड़ना, बेड़ा गर्क हो जाएगा। पता नहीं कैसे ऑडियंस जो थी, I don't know कि वो शार्लेट फ्लेयर के होम टाउन में थी या किस लिए थी, बट इतना अच्छा रिएक्शन नहीं बनता था। वो तो धीरे धीरे आते आते जैसे जैसे ऑडियंस को पता चला वो कम होता गया और ऑकवर्डनेस ज़्यादा दिखती रही, और ऑडियंस भी कह रही थी यार हमने टिकट का पैसा खर्च किया तो क्या हमें रिएक्शन ही देना चाहिए। वो इसीलिए रिएक्शन मिल रहा था, अदरवाइज ब्रो टीवी पर जाकर देखना आपका मन करेगा कि भाई बजा दूं, मैं ही जाके बजा दूं उन्हें। वर्स्ट। एनीवेज इसके बाद टैग टीम मैच आया, Pretty Deadly ने शेमस एंड रिज हॉलैंड को हराया, एंड you know कि किस तरीके से Pretty Deadly ऐसे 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 ग्रो कर रही है मेरे अंदर, है ना, फेवरेट टैग टीम की लिस्ट में भी आ रही। And I want to be surprised अगर इसी साल तक Pretty Deadly मेरी फेवरेट टैग टीम बन जाएगी, सैमी ज़ेन और केविन ओवेंस की टीम को भी सरपास कर देगी मेरे लिए। टैग टीम चैंपियनशिप जीते ना जीते वो तो खैर आगे की बात होने वाली है, but right now all I can say is yes boy. But इतना क्रिंज सेगमेंट देखने के बाद थोड़ा अच्छा मैच तो देखने को बनता था, और उस मैच में अगर शेमस जैसा वेटरन हो तो आपको एक बड़ा अच्छा एनवायरनमेंट मिलता है, और इसीलिए मैच भी ये थोड़ा अच्छा चला गया था। और मैं सही में इसीलिए ज़्यादा गुस्से में इसीलिए नहीं हूँ क्योंकि ओवरऑल जो smackdown थी वो ठीक थी। अगर पहले जैसा जो सेगमेंट हुआ था शार्लेट और बियांका, अगर वैसा ही होता मैं मैं मार देता किसी को। <laughs> उसके अलावा ये भी पता चला कि ए एंड ई यानी कि जो डॉक्यूमेंट्री बना रही है आजकल wwe की, वो अब Roman Reigns tribal chief पर भी डॉक्यूमेंट्री बनाने वाली है।
बाद में बनाना, अभी कल संडे को पहले तो गाना आने वाला है roman reigns के ऊपर 10 बजे इसी चैनल के ऊपर, तो उसको तो ज़रूर सपोर्ट दिखाना। <laughs> कैसे दिखाओगे वो मेरे को नहीं पता, बट हाँ ए एंड ई की डॉक्यूमेंट्री से पहले अपना सॉन्ग रिलीज होने वाला है Roman Reigns. उसके अलावा बेली और ज़ेलिना वेगा के बीच भी मैच देखने को मिला, जिसमें बेली ने मैच तो जीता, लेकिन उसके बाद जो चीज़ पता चली that was surprising. शॉर्टजी का जो बाल काटा गया था उन्होंने पूरे ही खुद काट दिया। उन्होंने कहा मेरे को बाल काटने से डर नहीं लगता, तो उन्होंने पूरा ही सर गंजा कर लिया। एंड रीज़न क्या पता चला कि एक्चुअली में उनकी I think cousin है जिनको वो कीमोथेरेपी से, अ, अ, क्या बोलते हैं उसको, मतलब कीमोथेरेपी की वजह से वो भी बॉल्ड हो चुकी है, तो इसीलिए उन्होंने एक स्वीट जेस्चर के तौर पर उनको सपोर्ट करने के लिए अपने बाल को गंजा किया है। और फिर भी काफ़ी लोग बैक स्टेज, वो बैक स्टेज करो twitter पे, ये तो विंस मैकमैहन का डिसीजन होगा, ये तो गंदी बुकिंग है, वो उसमें भी बुकिंग वुकिंग करने लगे। मैंने कहा ठीक है भाई, अब तुम्हें जो करना है करो, इनको, इनको कोई नहीं समझाता, तुम जाके तुम वही करो, you it's Wednesday, you know what that means, तुम यही करो बस हरकतें। jey uso का ट्राइबल चीफ वाला प्रोमो आया, because इस प्रोमो के दौरान थ्रू आउट jey uso ने बताया that I am the real head of the table, I am the tribal chief. और आई मीन हम अग्री कर लेंगे, आप समर स्लैम में बस मैच जीत जाओ, मेरे को और कुछ नहीं चाहिए, आप समर स्लैम में मैच जीत जाओ, मैं आपको ट्राइबल चीफ एक्नॉलेज करने लग जाऊंगा, और जो कल गाना आने वाला है Roman Reigns वाला उसको डिलीट करके मैं jey uso पे बना दूंगा। और बताओ, उसी के साथ साथ paul heyman ने इंटरप्शन करी, और मैं ये सोच रहा हूँ भाई धोखा हुआ है क्या, क्योंकि जहां तक मेरे को पता है Roman Reigns भी शायद से एडवर्टाइज था। पर खैर अब तो आदत सी हो गई है, पहली बार नहीं जब Roman Reigns का नाम लेके इन्होंने बाद में Roman Reigns को हटा दिया हो। सिर्फ paul heyman and solo sikoa आते, paul heyman ने कहा कि नेक्स्ट वीक जो है इनके बीच फेस ऑफ होगा for rules of engagement, rules of engagement. Okay I I don't know man, अब इसका फिर एक हफ्ते बाद ही वेट करना पड़ेगा, पता नहीं किसकी एंगेजमेंट की बात हो रही है। jey uso तो अभी शायद मैरिड भी नहीं है, हो सकता है कि शायद jey uso की एंगेजमेंट की बात हो रही होगी। बट यार ये अब जब ट्राइबल कोर्ट जैसी चीज़ आ गई तो फिर कुछ भी हो सकता है इनके अंदर। और रूल्स ऑफ एंगेजमेंट में जहाँ तक मेरे को लग रहा है चैलेंज एक्सेप्टेंस ही होगी। खैर solo sikoa paul heyman ने कहा कि भैया तुम्हें तो तुम्हारी फैमिली माफ़ नहीं करेगी, तुम्हारी मम्मी माफ़ नहीं करेगी, पप्पा माफ़ नहीं करेंगे। तो solo sikoa भी आके कहता है तुम्हें मैं भी माफ़ नहीं करूँगा। अबे छोटे <laughs> ज्यादा अकड़ में मत आ, <laughs> छोटा है छोटा ही रहे। और फिर jey uso ने बजाना भी शुरू कर दिया, जो कि अच्छी बात थी। बट बेस्ट पार्ट तब आया जब jey uso ने सुपर किक मारी paul heyman को। आय हाय हाय, उस टाइम पे जो रिएक्शन था क्राउड का वो क्लियरली बता रहा था कि ये लोग पक चुके हैं शार्लेट और बियांका के सेगमेंट से, और इसीलिए अब ऐसा कुछ देखकर वो खुश हो गए हैं। हाँ नहीं तो, लेकिन भाई अच्छा था, मैं चाह रहा था कि यार paul heyman भी पिटे, क्योंकि paul heyman Roman Reigns से ज़्यादा डिल्यूजनल काम कर रहा है इस ग्रुप के अंदर, और paul heyman ने सबसे ज़्यादा मैनिपुलेट किया होगा। आज भी शायद से वही कोशिश थी।
बट थैंकफुली वो सुपर किक पड़ी, मज़ा आया। Jey Uso versus Roman Reigns के लिए एक्साइटेड हूँ। अब अगर अगले हफ्ते इन्होंने Roman Reigns को हटाया smackdown से, फिर, फिर तो देखना भाई मुझसे बुरा कोई नहीं। उसके अलावा लैशली एंड स्ट्रीट प्रॉफिट साथ में दिखाई दिया, which was good. Oh my god, Hurt Business का अगला वेरिएंट अगर देखने को मिल रहा है then I am really excited for that. उसके अलावा फेटल फोर वे मैच देखने को मिला। By the way fatal four way match से पहले एक और Grayson Waller के बारे में, Grayson Waller ने अपना जो बैक स्टेज इंटरव्यू था उसके दौरान The Rock को कॉल आउट किया, क्योंकि The Rock and Grayson Waller का twitter पे इंटरेक्शन जो हुआ था उससे related. And the best part I like कि किस तरीके से The Rock could be the guy जो कि आ रहे हैं wwe के अंदर for Grayson Waller. I mean imagine the scenario out of कि भैया Roman Reigns and The Rock के लिए हर कोई कह रहा था कि यार Roman Reigns versus The Rock होना चाहिए, Roman Reigns should be the guy जो कि The Rock को लाए, लेकिन होगा कौन? वो Grayson Waller. <laughs> I mean come on, Grayson Waller ने जॉन सीना को इंटरप्ट कर लिया, अपना अभी एज के साथ मैच कर लिया, तो The Rock के साथ मैच करना कौन सी बड़ी बात है। <laughs> I would love to see Grayson Waller versus The Rock. And of course क्योंकि Grayson Waller का नाम Roman Reigns नहीं है तो हो सकता है कि The Rock challenge accept भी कर ले। <laughs> बट अभी के लिए तो मेरे को लगता है कि छोटे छोटे टीज चलने वाले अल्टीमेटली, और रेसलमेनिया में जाके The Rock आएगा, एक एल पीपल्स एल्बो देगा and boom is over. <laughs> Anyways fatal four way match आया जो कि you know दो फेटल फोर वे मैच होंगे, एक आज और एक अगले हफ्ते, और जो भी उन दोनों के विनर्स होंगे वो आपस में लड़ेंगे, और जो जीतेगा वो ऑस्टिन थ्योरी से लड़ेगा यूनाइटेड स्टेट्स टाइटल के लिए। क्या बे थ्योरी इतना बड़ा हो गया है तेरे लिए, इतने आठ बंदे लड़ रहे हैं, ये कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा हरकतें। <laughs> एनीवेज चार बंदों में से आज अपने Grayson Waller हार गए बेचारे, बुच हार गए, एजे स्टाइल्स हार गए। एजे स्टाइल्स तो कैरन क्रॉस पागल की वजह से हारे हैं, वहां पे जाके गैलोस और एंडरसन को मार रहा है। अबे यार, और एजे स्टाइल्स को मैं कह रहा हूँ भाई पिटने देना, पहले भी तो पिटते ही आ रहे थे वो, आज कौन सा तुम बचा ही लोगे, लेकिन नहीं, इसकी वजह से सांतोस एस्कोबार जीत गया। हंसी और आ रही है मेरे को। I am like Austin Theory क्या कम बोरिंग यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियन बन गया था कि अब हमें सैंटोस एस्कोबार भी देखने को मिल सकता। बट then I realised कि नहीं भाई, la knight भी तो है, <laughs> la knight ही जीत के निकलेगा, क्योंकि नेक्स्ट वीक का बड़ा अच्छा फेटल फोर वे है। I think Sheamus versus LA Knight versus अपना रे मिस्टीरियो, और एक और है याद नहीं आ रहा, बट हाँ I think मैं la knight के लिए रूट कर रहा हूँ, क्योंकि आज जिस तरीके से बंदे ने प्रोमो भी कट किया live, oh my god that was amazing. और you can clearly see audience के रिएक्शन से कि नेक्स्ट वीक अगर la knight नहीं जीता तो दंगे फसाद होने के पूरे के पूरे चांसेस है। I like it man, LA Knight की hype is definitely real and मैं उस हाइप का पार्ट हूँ। और फाइनली मेरे को लगता है मैं ज्यादा कुछ कहना नहीं चाहूंगा इस मैच के बारे में। Bianca वर्सेस asuka का समहाउ इन्होंने मेन इवेंट रख दिया, जो कि मेरे को लगता है कि फेटल फोर में भी रख सकते थे, लेकिन नहीं, क्योंकि केओटिक एंडिंग देनी थी कि भैया रिजल्ट ना आए सही सा, बीच में कैश इन होने की कोशिश हो, कैश इन भी ना हो, शार्लेट आए, शार्लेट बेली को मारे, जिसके चलते बाद में बेली और इयोस्का जो है शार्लेट को अटैक कर दे, एंड then cash in करने की कोशिश हो तो वो फेल हो जाए क्योंकि asuka मिस्ट फेंक दे, asuka सर्वाइव कर जाए।
प्योर केओस। और ऐसा लगा कि यार इस मिक्स में एक काम करो, आप बेली और इयो स्काई को घुसा ही दो। अब तो लग ही रहा है, है ना, क्योंकि ये ट्राई ही नहीं कर रहे हैं रिया रिप्ली की साइड पर, हर बार यहीं पर आके ट्राई कर रहे हैं और इनको अभी होगा ही नहीं मेरे को लगता है। I think SummerSlam should be the place जहाँ पर ये कैश इन देखने को मिल सकता है, बट उसके पहले आप ऐसे मेन इवेंट्स में, smackdown के मेन इवेंट्स को ख़राब मत करो। बहुत ईजीली ये फेटल फोर वे को रख सकते थे यहाँ पर। I am very much disappointed with women's division tonight. आज की जो स्टार रेटिंग होने वाली, इन्होंने roman reigns को एब्सेंट रखा, झूठ बोला मेरे से। मेरे को जहाँ तक याद है roman reigns इन्होंने बोला था कि आएगा उस, क्योंकि मेरे को पता है कि Roman Reigns और jey uso की फोटो दिख रही थी smackdown के बैनर के साथ, और आज जैसे ही मैं सुबह उठ के देखने लगा तो सिर्फ jey uso था। अब हम क्या पागल बैठे हैं, तुम फोटोशॉप करके हटा दोगे। उसके अलावा वुमेन्स डिवीजन ने बड़ा डिसअपॉइंट किया, स्पेशली स्टार्टिंग वाले सेगमेंट ने, तो इनकी वजह से बड़ी, अ, रेटिंग्स को इफेक्ट करते हुए मैं इस smackdown को I think 3 out of 5 की स्टार रेटिंग देना चाहूँगा। और जो अच्छी चीज़ें थी जैसे कि jey uso का सेगमेंट, उसके अलावा शेमस का मैच एंड then अपना फेटल फोर वे वाला match, these were good actually. तो यार कमेंट्स में लिखकर बताना अपने थॉट्स एंड रेटिंग्स, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। कल Roman Reigns आ रहा है ब्रो 10 बजे।